Hello friends, welcome back to my channel. बहुत दिन हो गए हैं मैंने कोई रेसिपी शेयर नहीं किया है आप लोग के साथ, तो चलिए आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही अच्छा सा अनोखी एक रेसिपी शेयर करती हूँ जो लड़कियों के विदाई में जो मायके के तरफ से ससुराल वालों को दिया जाता है, जिसे हम बिहारी भाषा में तो कसार कहते हैं, अब पता नहीं इधर क्या कहते हैं। तो आज मैं आप लोग के साथ कसार की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, तो वो भी चावल का नहीं, चावल और सूजी दोनों का। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई गरम करके उसमें सूजी भुना जा रहा है। ये मेरी मम्मी का मम्मी मेरी बना रही है। तो सूजी को हल्का सा भूनना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है आपको, एकदम मीडियम लो फ्लेम पे ही सूजी को अच्छे से भून लेना है। आप देख सकते हैं इसे चलाते हुए ही भूनना है, छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये जल जाएगा। और जब ये हल्का सा ब्राउन हो जाएगा उसे हम निकाल लेंगे। सूजी हमारा बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं हल्का सा गोल्डन ब्राउन हुआ है, तो इसे हमने निकाल लिया है। अब बस सेम कढ़ाई में हमने दो कटोरी से थोड़ा सा कम पानी डालना है और फिर इसमें हमें चीनी ऐड करना है। तो आप इसका गुड़ का भी बना सकते हैं और चीनी का भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मेरी मम्मी ये चीनी का बना रही है, गुड़ का नहीं बना रही है। तो दो कटोरी से कम हमने पानी लिया था और लगभग तीन कटोरी हमने यहाँ पे चीनी डाला है। जिस हिसाब से आपका सूजी है, चावल है, उस हिसाब से आप चीनी डाल सकते हैं। जैसे हमने एक किलो के अनुसार ही हमने बनाया था, आधा सूजी था, पाँच सौ ग्राम सूजी, पाँच सौ ग्राम चावल का आटा। तो उस हिसाब से हमने यहाँ पे कम से कम 500 ग्राम, मतलब 600-700 ग्राम चीनी यहाँ पे ऐड किया है, ताकि ये थोड़ा मीठा होना चाहिए, ज़्यादा मीठा होना चाहिए, तभी अच्छा लगता है। तो ये देखिए यहाँ पे हम जो चावल भून करके इसको पीसा जाता है, उसके बाद फिर इसे बनाया जाता है। तो हम वो सब कुछ कर लिए हैं। यहाँ पे चावल को छान लेना है क्योंकि गुठलियाँ नहीं रहना चाहिए, और सूजी और चावल को दोनों को मिक्स कर लेना है अच्छे से। उसके बाद फिर हमें यहाँ पे इसको ये चीनी और पानी को बहुत अच्छे से हमें दो तार की चाशनी की तरह बनाना है, बिल्कुल गाढ़ा एकदम, जैसे कि पतला नहीं होना चाहिए, जैसे हम लाई बनाते हैं ना, बिल्कुल उस टाइप का ही हमें चाशनी चाहिए। ना ही ज़्यादा गाढ़ा चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला चाहिए, इस टाइप का चाहिए जो कि हम चावल में डालें तो अच्छे से मिल जाए और लड्डू की तरह बंध जाए। तो ये देख सकते हैं आप, लगभग हमारा चाशनी रेडी ही है। अब हम इसे निकालेंगे। तो ये रेसिपी बहुत ही अच्छा है, आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। और ज़्यादातर ये लड़कियों के विदाई में ही दिया जाता है।
तो ये देखिए चाशनी बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना थिक है, ना ही थिक है ना ही मतलब पतला है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे और चावल के जो मिक्सचर है सूजी का और चावल का, उसमें हम इसे बहुत जल्दी से अच्छे से इसे मिलाना है और इसके साथ साथ हमें इसमें घी भी ऐड करना है। घी थोड़ा ज़्यादा ऐड कीजिएगा तो ही लड्डू जो है बहुत अच्छे से बन के रेडी होगा। तो हमने यहाँ पे लगभग बड़े चम्मच से पाँच छः चम्मच हमने यहाँ पे घी ऐड किया है। इसे बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अभी आपको ये गीला गीला दिख रहा है, तुरंत ही ये थोड़ा टाइट जैसा हो जाएगा, लड्डू बनने के हिसाब से हो जाएगा। तो इसे बहुत अच्छे से मिलाना है ध्यान से, एकदम बहुत अच्छे तरीके से चारों तरफ से मिक्स करते हुए, ताकि घी है तो घी को भी हर तरह से मतलब मिक्स करना होता है। ये देखिए मिक्स हो गया। अब हम इसे इस तरीके से लड्डू के आकार में राउंड राउंड शेप में हम इसे इस तरीके से शेप दे करके बना लेंगे। तो ये कसार बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं। और अगर आपको मतलब नहीं समझ में आ रहा है तो आप फिर से आप देख सकते हैं इस वीडियो को, आपको ये बहुत ही अच्छा लगेगा। आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर ये क्या कहते हैं, अगर गुड़ का बनाइएगा ना वो और भी टेस्टी बनता है, पर इसमें सूजी है तो सूजी वाला थोड़ा हम लोग चीनी में ही बनाते हैं, हम लोग को गुड़ वाला उतना ख़ास ज़्यादा पसंद नहीं आता है। <laughs> ये मेरी मम्मी है, मैंने मम्मी का भी थोड़ा सा वीडियो बना लिया है इसमें, मेरी मम्मी बना रही थी। तो अगर ये रेसिपी आप लोग को पसंद है तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं थोड़ा कमेंट भी किया कीजिए ताकि हमें, हम, मुझे स्पेशली मुझे पता तो चले कि मतलब वीडियो पसंद आ रहा है कि नहीं पसंद आ रहा है, उस हिसाब से मैं वीडियो बनाया करूँगी। इसी तरीके से सारों को हम राउंड शेप में ऐसे ही बना लेंगे और सब एक साथ रख लेंगे। तो ये रेसिपी कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर पसंद है तो like and comment and share कीजिएगा। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
चाय वाला।